नमस्कार दोस्तों, आज के बुलेटिन की शुरुआत हम उस खबर के साथ कर रहे हैं जिसका ताल्लुक आपकी जेब से है। देश के सबसे बड़े bank State Bank of India यानी SBI ने FD पर ब्याज दरें घटा दी हैं। 179 दिन तक की अवधि के डिपॉजिट पर ब्याज में 0.50% से 0.75% कमी की गई है। 179 दिन से ज्यादा की अवधि के जमा पर ब्याज में 0.20% से 0.35% तक कमी की गई है। नई दरें 1 अगस्त से लागू होंगी। SBI ने कहा है कि उसके पास लिक्विडिटी सरप्लस है और ब्याज दरों में कमी का दौर चल रहा है। नए जमा के साथ ही मैच्योरिटी वाले डिपॉजिट को रिन्यू करवाने पर भी नई दरें लागू होंगी। दोस्तों, आज की दूसरी बड़ी खबर Madhya Pradesh से है, जो फिर से tiger state बन गया है। Madhya Pradesh अब 526 बाघों के साथ देश का पहला और Karnataka 524 टाइगर के साथ दूसरे और Uttarakhand 442 टाइगर के साथ तीसरे नंबर पर रहा। देश में बाघों की संख्या 3000 तक जा पहुंची है। हर साल 29 जुलाई को वर्ल्ड टाइगर डे मनाया जाता है। दोस्तों, आज की तीसरी बड़ी खबर भारत और रूस के बीच में R-27 missile खरीदने को हुए समझौते को लेकर है। दोनों देशों के बीच 1500 करोड़ रुपए की डील हुई है। R-27 missile को लड़ाकू विमान सुखोई 30 MKI में लगाया जाएगा। रूस की R-27 मिसाइलें हवा से हवा में मार्च करने में सक्षम हैं। इनके सुखोई लड़ाकू विमानों में लगने के बाद उसकी क्षमता और बढ़ जाएगी। भारतीय वायुसेना ने स्पाइस 2000 और स्ट्रम अटका TGM जैसी मिसाइलों को हासिल करने के लिए लगभग 7,600 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। इससे पहले जून में भारत और रूस के बीच anti tank missile Storm Ataka खरीदने के लिए 200 करोड़ रुपए का समझौता हुआ था। इन मिसाइलों को Mi-35 helicopter में लगाया जाएगा। दोस्तों, बुलेटिन के आखिर में हम आपको एक अच्छी खबर दे रहे हैं। pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान ने sialkot में बने 1000 साल पुराने शिव मंदिर को श्रद्धालुओं के लिए खोलने का फैसला किया है। 72 साल से बंद पड़ा ये शिवालय तेज सिंह मंदिर के नाम से जाना जाता है, जिसका निर्माण सरदार तेजा सिंह ने करवाया था। बंटवारे के दौरान इसे बंद कर दिया गया था। 1992 में भीड़ ने इस मंदिर को नुकसान पहुंचाया था, जिसके sialkot के हिंदुओं ने यहां जाना बंद कर दिया। प्रधानमंत्री इमरान खान ने मंदिर के जीर्णोद्धार और संरक्षण का भरोसा भी दिलाया है।